प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है खरगोन जिले की चिट्ठी। आलेख आशुतोष पुरोहित, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। खरगोन जिले में पंचायत चुनाव को लेकर ग्रामीणों में काफी उत्साह है। अब तक जिले में दो चरणों में शांतिपूर्ण चुनाव संपन्न हो गए हैं। प्रथम चरण में जिले के सैगांव, भगवानपुरा और झिरन्या जनपद पंचायत क्षेत्र में शांतिपूर्ण चुनाव संपन्न हुआ। इसी तरह दूसरे चरण में बड़वाह और महेश्वर जनपद पंचायत क्षेत्र में भी शांतिपूर्ण मतदान संपन्न हुआ। जिला निर्वाचन अधिकारी कुमार पुरुषोत्तम ने बताया कि प्रशासन ने तीसरे और अंतिम चरण में मतदान की सभी तैयारियां कर ली हैं। जिले के भीकनगांव, कसरावद, गोगावां और खरगोन जनपद क्षेत्रों में तीसरे चरण का मतदान होगा। पंचायत चुनावों में जिले में कुल दस हजार एक सौ बासठ पंच, पांच सौ नवासी सरपंच, एक सौ सत्तानवे जनपद सदस्यों और छब्बीस जिला पंचायत सदस्यों के साथ एक जिला जनपद अध्यक्ष और नौ जनपद अध्यक्ष का चुनाव हो रहा है। खरगोन जिले के छह नगरीय निकायों में प्रदेश में दूसरे चरण में तेरह जुलाई को मतदान होगा। इस दौरान जिले की खरगोन, बड़वाह और सनावद नगर पालिकाओं सहित कसरावद, करही, पाडलिया खुर्द और बिस्टान नगर परिषद के 114 वार्डो में दो सौ बासठ मतदान केन्द्रों पर मतदान होगा। वहीं 18 जुलाई को सुबह नौ बजे से मतगणना होगी। खरगोन में नगरपालिका चुनावों में नुक्कड़ नाटक के माध्यम से मतदाताओं को जागरूक किया जा रहा है। नगरपालिका की टीम मतदाताओं को मतदान के लिए प्रेरित करने का विशेष अभियान चला रही है। नगरपालिका की सीएमओ प्रियंका पटेल ने बताया कि हर मोहल्ले, कॉलोनियों और बाजार में पहुंचकर मतदाताओं को मतदान करने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। खरगोन में सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध के बाद नगरपालिका एक्शन मोड में है। अब तक थोक विक्रेताओं के यहां कार्रवाई करते हुए करीब पांच लाख रुपए से अधिक की पॉलीथिन और बड़ी मात्रा में अमानक प्लास्टिक की सामग्री जब्त की गई। खरगोन जिले में मानसून की दस्तक के साथ ही किसानों ने खरीफ फसलों की बोनी शुरू कर दी थी। कृषि उप संचालक एमएल चौहान ने बताया कि अब तक जिले में करीब 80 प्रतिशत क्षेत्रों में किसानों ने बोनी कर ली है। जिले में रुक रुक कर हो रही बारिश को खेती के लिए अमृत माना जा रहा है। कृषि अधिकारियों का भी मानना है कि रिमझिम बारिश फसल के लिए वरदान होगी। इस बार करीब दो लाख हेक्टेयर में कपास उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है। कपास के अलावा मक्का, ज्वार, बाजरा, मूंग, उड़द और अरहर की बोनी भी लक्ष्य के करीब है। खरगोन जिले में लगातार मिल रही शिकायतों के बाद कलेक्टर कुमार पुरुषोत्तम ने अवैध कॉलोनियों को लेकर जांच के निर्देश दिए हैं। कलेक्टर ने कई कॉलोनियों में रजिस्ट्री पर रोक भी लगवा दी है। कलेक्टर के निर्देश पर जिले में करीब एक दर्जन से अधिक कॉलोनाइजर के खिलाफ विभिन्न थानों में एफआईआर भी दर्ज हो गई है। खरगोन जिले की पवित्र नगरी महेश्वर में पिछले दिनों मिट्टी अभियान के प्रणेता जग्गी वासुदेव सदगुरू पहुंचे।
मोटरसाइकिल से महेश्वर पहुंचे जग्गी वासुदेव सदगुरू का किला परिसर में जिला प्रशासन ने निमाड़ी संस्कृति से रूबरू कराते हुए परंपरागत ढंग से ढोल, थाटी और खलखींचा के साथ स्वागत किया। जिले में आरटीई के तहत पांच सौ चौसठ गैर अनुदान अशासकीय संस्थाओं में लगभग सात हजार दो सौ रिक्त सीटों पर कुल तीन हजार पचास आवेदन जमा हुए हैं। जिला परियोजना समन्वयक कमलेश डोंगरे ने बताया कि इनमें से एक हजार अट्ठानवे आवेदक के आवेदनों का सत्यापन किया जा चुका है। खरगोन जिले में मुख्यमंत्री कन्यादान योजना में अपात्रों को लाभ दिलाने और अवैध वसूली के मामले में प्रशासन ने पिछले दिनों कार्रवाई करते हुए छह लोगों पर धोखाधड़ी और धमकाने के मामले में एफआईआर दर्ज की गई है। एसपी धर्मवीर सिंह ने बताया कि पुलिस अन्य हितग्राहियों से भी पूछताछ करेगी। गौरतलब है कि मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के तहत पांच से इक्कीस मई के बीच खरगोन जिले में पांच सौ इकतीस जोड़ों की शादी कराई गई थी और आठ सौ बानवे जोड़ों का विवाह प्रस्तावित है। खरगोन जिले में सीएम हेल्पलाइन और कलेक्टर को मिली शिकायत के बाद जिले में प्रशासन ने रेत के अवैध उत्खनन, परिवहन और अवैध स्टॉक को लेकर अभियान चलाया है। जिले में करीब एक माह में अवैध उत्खनन, परिवहन और स्टॉक पर हुई कार्रवाई से खनिज विभाग ने करीब एक करोड़ से अधिक का जुर्माना वसूला है। खरगोन जिला सीएम हेल्पलाइन एक आठ एक की शिकायतों के निराकरण में प्रदेश में पहले पायदान पर है। नवागत पुलिस अधीक्षक धर्मवीर सिंह के मात्र एक माह के कार्यकाल में ये उपलब्धि हासिल हुई है। खरगोन जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।